हेलो बच्चों, बच्चों मेरा नाम Rahul Mishra, physical chemistry educator, offline centre Unacademy Kota. आज बच्चों हम लोग कुछ special concentration terms की बात करेंगे। जब बोलेंगे स्पेशल तो अनकन्वेंशनल, अनकन्वेंशनल का मतलब है अभी तक जो हम लोग concentration terms पढ़ आ रहे थे, जैसे molarity, mole fraction, molality, normality, weight by weight percent, weight by volume percent, ये कन्वेंशनल concentration terms हैं जो कि हम लोग रेगुलर वे में पढ़ते हैं, समझते हैं। लेकिन उनसे हट के अब कुछ टिपिकल concentration terms जिनको हम बोल सकते हैं special concentration terms, उनके बारे में आज थोड़ा सा शुरू करते हैं कि एग्जैक्टली कैसे उनको डिफाइन, क्योंकि वो थोड़े अलग हटके होते हैं। उसमें बच्चों पहला मैं आज स्टार्ट करने जा रहा हूं, first is percent labelling of oleum. Percent labelling of oleum. बच्चों ओलियम क्या होता है सबसे पहले तो उसको समझना पड़ेगा। अगर हमें ओलियम की लेबलिंग के बारे में बात करनी है तो सबसे पहले क्या समझना पड़ेगा कि ओलियम एग्जैक्टली क्या है। तो आपको मालूम है बेटा शायद कि oleum is a mixture of H2SO4 and SO3। What is oleum? Oleum is a mixture of H2SO4 and SO3। So oleum सबसे पहले तो लिखते हैं कि ओलियम क्या है। ओलियम क्या है बेटा? मिक्सचर है H2SO4 का और किसका? SO3 का मिक्सचर है। अच्छा, कई जगह पे, कई बुक्स में भी मैंने देखा कि इस मिक्सचर को क्या लिख देते हैं बेटा, H2S2O7। पर मेरा मानना है कि ये सही नहीं है। H2S2O7 करते क्या है वो, इनको मैथमेटिकली ऐड कर देते हैं। जैसे यहां दो हाइड्रोजन हो गए तो दो हाइड्रोजन, सल्फर सल्फर दो sulphur, four oxygen three oxygen seven oxygen. पर बच्चों आप बताओ क्या ऐसा करना सही है? क्या हम मिक्सचर के अलग-अलग कंपोनेंट्स को ऐड कर सकते हैं क्या? अगर ऐसा हो सकेगा तो फिर कल को तो मैं ये भी बोलूंगा कि अगर मेरे पास CH4 और C2H4 का मिक्सचर है तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि मेरे पास C3H8 है? क्या ऐसा बोल दूंगा क्या? नहीं ना। क्यों? क्योंकि मिक्सचर के कंपोनेंट्स को हम लोग मैथमेटिकली ऐड नहीं कर सकते। H2S2O7 बेटा, इसका प्रॉपर नेम pyro Sulphuric Acid है। क्या है? Pyrosulphuric acid. Pyrosulphuric acid structure भी मैं बना देता हूं ताकि कोई कंफ्यूजन आपको ना रहे। Pyro Sulphuric Acid का स्ट्रक्चर ये हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये देखो, ये है H2S2O7। ये इस मिक्सचर को, इस मिक्सचर को हम लोग क्या बोलेंगे? ओलियम। ठीक है, हालांकि अगर कहीं H2S2O7 को ओलियम लिखा है तो झगड़ा नहीं करेंगे, चलता है, है ना। ठीक है, आप समझ जाएंगे कि शायद वो एक कन्वेंशन, एक कन्वेंशन जो चलता आ रहा है उसको हम लोग अभी तक फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, अब percent labelling of oleum exactly है क्या? अच्छा, उससे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं कि ये जो ओलियम हम लिख रहे हैं, ओलियम ऐसा ही मिक्सचर नहीं। अगर आप गौर करो बच्चों तो इसमें जो पहला कंपोनेंट है, आप देखो ना, H2SO4 और SO3 के इस मिक्सचर को क्या बोल रहे हैं? ओलियम। अगर आप गौर करो तो इसमें जो पहला कंपोनेंट है वो क्या है?
वो क्या है? एसिड है। और जो दूसरा कंपोनेंट SO3 है, अगर आप ध्यान दोगे बेटा तो ये आपको मिलेगा एनहाइड्राइड, और ये एनहाइड्राइड किसका है? H2SO4 का। ये एनहाइड्राइड किसका है? H2SO4 का। इसका क्या मतलब होता है? एनहाइड्राइड का मतलब है कि अगर आप इसमें वाटर ऐड करोगे तो SO3 क्या बना लेगा? H2SO4। SO3 क्या बना लेगा? H2SO4। अगर आप किसमें क्या ऐड करो? वाटर। तो ये मिक्सचर में एक कंपोनेंट एसिड है और दूसरा कंपोनेंट उसका एनहाइड्राइड है। अब बात करते हैं कि परसेंट लेबलिंग डिफाइन कैसे करते हैं। नेक्स्ट पेज पे चलेंगे बेटा और वहां एक प्रॉपर डेफिनेशन लिखेंगे, ठीक है। प्रॉपर डेफिनेशन क्या है देखिए, Percentage Labelling Of Olem. अब मैं डिफाइन कर रहा हूं, ध्यान से डेफिनेशन को समझेंगे। डेफिनेशन को समझना और सुनना सबसे जरूरी है। फॉर्मूले यहीं से डिराइव हो जाएंगे। अगर आपको डेफिनेशंस याद रहेंगी तो कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। Percent labelling of oleum, of oleum is defined as, is defined as the weight in gram, weight in gram, weight in gram of H2SO4 obtained, of H2SO4 obtained by complete hydrolysis, by complete hydrolysis of 100 gram oleum mixture, 100 gram oleum mixture. आप क्या कर रहे हो? आप 100 ग्राम Oleum मिक्सचर का लेते हैं और उस 100 ग्राम की हाइड्रोलिसिस करते हैं कंप्लीट। जब मैं बोलता हूं बेटा हाइड्रोलिसिस, तो हाइड्रोलिसिस से क्या मतलब होता है? हम उसमें वाटर ऐड करेंगे। क्या ऐड करेंगे? वाटर ऐड करेंगे, ठीक है। उसका मतलब होता है हाइड्रोलिसिस। तो सबसे पहली बात तो परसेंट है ना, परसेंट है तो एक चीज तय है कि हमें ओलियम का कितना वेट लेना पड़ेगा, 100 ग्राम। तो एक एग्जाम्पल लेंगे तब बेहतर समझ में आएगा। एक काम करते हैं, मैं मार्केट से एक ओलियम का सैंपल लेता हूं जिसकी percent labelling let us से, let us से 109% लेबलिंग है। ये दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? 109% लेबलिंग दिया हुआ है। अब हमें समझना है कि इससे क्या-क्या इंटरप्रिटेशंस किए जा सकते हैं, क्या किया जा सकता है। डेफिनेशन क्या कहती है? डेफिनेशन कहती है ये जो मार्केट से आप खरीद के लाए हैं 109%, इसका 100 ग्राम लो, तो 100 ग्राम में कुछ कंपोनेंट H2SO4 होगा और कुछ कंपोनेंट क्या होगा, SO3। कितना लेना है बेटा, कितना लेना है बच्चे? 100 ग्राम। इस 100 ग्राम की कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करनी है। हाइड्रोलिसिस का मतलब क्या है? इसमें वाटर ऐड करते हैं, तो ऐड वाटर। जब आप बोलते हो कंप्लीट हाइड्रोलिसिस तो उसका क्या मतलब होता है? कंप्लीट का मतलब है इतना वाटर ऐड करो कि जो भी SO3 है वो उस वाटर से रिएक्ट करके क्या बना ले, H2SO4। तो हमने इतना वाटर ऐड किया कि जो भी इसमें SO3 था वो किसमें कन्वर्ट हो गया? H2SO4 में। तो फाइनली बच्चे मुझे क्या मिलने वाला है? सिर्फ H2SO4, सिर्फ H2SO4। इस H2SO4 में दो कंपोनेंट्स हैं, कौन-कौन से? एक पुराना H2SO4 जो मिक्सचर में ओरिजिनली प्रेजेंट था और एक दूसरा H2SO4 जो नया बनेगा। कौन सा नया बनेगा? जो SO3 plus H2O की रिएक्शन से बनेगा। 109% लेबलिंग का मतलब है कि ये जो फाइनल वेट मुझे मिलना चाहिए वो कितना मिलना चाहिए? 109 ग्राम। ये लेबलिंग का मतलब है। 100 ग्राम Oleum मिक्सचर लिया, वाटर ऐड किया, फाइनल H2SO4 का अमाउंट कितना बना? 109 ग्राम। कितना बना? 109 ग्राम। ठीक है, अब हुआ क्या होगा इसमें? 100 ग्राम से 109 ग्राम हुआ, कंजर्वेशन ऑफ मास एग्जैक्टली क्या हुआ? पानी कितना ऐड किया बेटा आपने? वाटर कितना ऐड किया? इस मिक्सचर में कितना वाटर ऐड किया कि 100 से 109 हो गया? वेरी सिंपल, 9 ग्राम। अरे हाँ या ना, 9 ग्राम ही तो पानी ऐड करोगे तभी तो 100 से 109 होगा। यस और नो? यस। ठीक है, तो 9 ग्राम पानी ऐड किया। ठीक है, वो पानी किससे रिएक्ट किया होगा? इस मिक्सचर में मौजूद SO3 से, हाँ या ना किया होगा। ठीक है, तो एक काम करते हैं, ये जो H2O आपने 9 ग्राम ऐड किया ये इस मिक्सचर में प्रेजेंट SO3 से रिएक्ट किया होगा और क्या बना लिया होगा? H2SO4। ये वो H2SO4 है जो पानी ऐड करने के बाद बना, ठीक है, पहले नहीं, ये बाद में बना। अच्छा बेटा, ये 9 ग्राम है, मतलब कितने मोल है? 0.5 मोल। 18 से डिवाइड करोगे ना इसको, 18 से डिवाइड करोगे 0.5 मोल। अगर ये 0.5 मोल है तो कंप्लीट रिएक्शन के लिए SO3 जो मिक्सचर में रहा होगा वो भी कितना रहा होगा? 1:1। तो 0.5 मोल है तो ये भी कितना रहा होगा बेटा? 0.5 मोल। SO3 का मोलर मास, मोलर मास 80, कितना? 80। तो 0.5 मोल का मतलब है ये कितना ग्राम हुआ? 40 ग्राम। इसका ये मतलब है कि जो इनिशियल 100 ग्राम हमने लिया उसमें SO3 कितना था बेटा? 40 ग्राम, 40 ग्राम। तो H2SO4 कितना था? 60 ग्राम। ठीक है, ये 40, ये 60। ऐसा क्यों आया? क्योंकि 9 ग्राम वाटर SO3 के 0.5 मोल से रिएक्ट किया होगा। अच्छा बेटा, रिएक्शन के बाद ये खत्म, ये भी खत्म, दोनों लिमिटिंग रिएक्टेंट खत्म। क्या बनेगा? H2SO4। कितना बनेगा? 0.5 मोल। ये नया H2SO4 बना। अच्छा, H2SO4 का मोलर मास 98, कितना? 98। तो 0.5 इंटू 98 कितना? 49 ग्राम। ये नया बना बेटा, ध्यान से सुनना, ये नया H2SO4 बना है जो H2O के ऐड करने के बाद बना। पुराना कितना प्रेजेंट था? 60, नया कितना बना? 49। जरा दोनों को ऐड करो, ऐड करो, 60 प्लस 49 कितना? 109। आया कि नहीं आया?
फिर से समझो क्या लिया था, 109%। इसका क्या मतलब है, 100 ग्राम ओलियम में वाटर ऐड करने पे जो वेट आएगा H2SO4 का वही परसेंट लेबलिंग कहलाता है। 109% का मतलब है ये कितना बनेगा, 109 ग्राम। 9 ग्राम आपने क्या किया, वाटर ऐड किया, वो वाटर किससे रिएक्ट किया होगा, SO3 से। क्या बना होगा, H2SO4। ये H2SO4 नया बना है, पुराना H2SO4 और नया H2SO4 मिलके कितना, 109 ग्राम। क्लियर है क्या? ये क्लियर है? बहुत इजी है, बहुत इजी है। आपको चीजों को और ध्यान से सुनना। ये जो 100 ग्राम में SO3 present है, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा, 100 ग्राम में जो भी SO3 present है उसको बोलते हैं परसेंट फ्री SO3। क्या बोलेंगे? Percent free SO3। 100 ग्राम ओलियम में जो भी SO3 का अमाउंट होता है उसको क्या बोलते हैं बच्चे? Percent free SO3। Free का ये मतलब नहीं कि फ्री में आ रहा है, फ्री का मतलब है कि वो H2SO4 के अलावा दूसरा कंपोनेंट जो प्रेजेंट है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, ये जो अभी मैंने बात बोली परसेंट फ्री SO3 वाली, उसको भी नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं। इसको ध्यान से देखना, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, बहुत सिंपल इलस्ट्रेशन है ना। और आगे और भी एग्जाम्पल लेते हैं, चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। Percent free SO3, percent free SO3, अभी मैंने बोला क्या, परसेंट फ्री SO3, मैंने आपको बोला, देखो चीजों को याद रखने से बेहतर है कि आप चीजों को समझो। परसेंट फ्री SO3 क्या है? Weight in gram of SO3 present in, present in 100 gram oleum. 100 gram oleum का ले, ओलियम का मतलब मिक्सचर है H2SO4 और SO3 का, और उसमें SO3 का जो भी वेट होगा वो क्या कहलाएगा बेटा? Percent free SO3। अब मैं एक फॉर्मूला लिखने जा रहा हूं, ठीक है, एक्चुअली वो फॉर्मूला पीछे वाले कैलकुलेशन से ही आ जाता है, लेकिन ये फॉर्मूला बहुत हेल्पफुल है क्वेश्चंस को जल्दी सॉल्व करने में। क्या है फॉर्मूला देखो, percent free SO3, percent free SO3 is equal to percent labelling of oleum, percent labelling of oleum understood है, चलो मैं लिख देता हूं, percent labelling of oleum minus hundred upon eighteen into eighty. Formula बहुत काम का है, इससे क्वेश्चन बहुत फटाफट होते हैं, फटाफट फटाफट। अच्छा, इस फॉर्मूले में कितने वेरिएबल्स हैं, मतलब कितनी अननोन क्वांटिटीज हैं? दो ही हैं। क्यों? बाकी सब चीजें कांस्टेंट है। देखो ना बेटा, एक ये अननोन हो सकता है, एक ये अननोन हो सकता है, बाकी 18 नोन है, 100 नोन है, 80 नोन है, तो बाकी सब क्या है, कांस्टेंट्स है। लेकिन ये दोनों क्या है, ये हमें अननोन है। अच्छा, दो ही है, इनमें से अगर एक पता कर लो तो दूसरा मिल जाता है, दूसरा पता कर लो तो पहला मिल जाता है। तो अक्सर जब क्वेश्चन आएंगे कि पता करो परसेंट Labelling Of Olem कितनी, परसेंट Labelling Of Olem कितनी, तो हम कोशिश करेंगे कि फ्री SO3 पता कर लें कि कितना है।
क्या करूंगा? हम कोशिश करेंगे कि ये पता कर लें कि फ्री SO3 कितना है, Percent Labelling Of Oleum अपने आप ही पता चल जाएगा। एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं, जैसे अगर मैं आपको ये बोलूं कि बेटा मेरे पास 30 ग्राम ओलियम का मिक्सचर है, 30 ग्राम ओलियम। अच्छा, इस 30 ग्राम में अगर मैं आपसे बोलता हूं कि मेरे पास जो H2SO4 है, let's say that is 6 gram, that is 6 gram. अगर ये 6 ग्राम H2SO4 present है तो मैं आपसे बोलना चाहता हूं कि इस ओलियम की लेबलिंग कितने परसेंट होगी। क्या करना है, ऊपर ये यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे देखो, 30 ग्राम में H2SO4 6 ग्राम है तो बेटा SO3 कितना होगा बच्चे, 24 ग्राम। अरे हाँ या ना, अगर ये 30 है तो ये 6 है तो ये कितना होगा, 24 ग्राम। ठीक है, अच्छा ये जो 24 ग्राम है ये किस में है, 30 ग्राम में। किस में है बेटा, 30 ग्राम में। हमने आपसे क्या पूछा, आपको इस सैंपल की परसेंट लेबलिंग पता करनी है, यही तो क्वेश्चन है, परसेंट लेबलिंग पता करनी है इस सैंपल की। तो हम पता क्या करेंगे, परसेंट फ्री SO3। कैसे पता करेंगे, इस कॉन्सेप्ट से। 100 ग्राम ओलियम का ले तो जो उसमें SO3 का वेट होगा वो क्या कहलाएगा, परसेंट फ्री SO3। अभी मेरे पास 100 ग्राम है क्या, नहीं, कितना है, 30 ग्राम। तो एक काम करते हैं, 30 से 100 चलते हैं, तो 30 ग्राम ओलियम में 24 ग्राम SO3 है, तो 100 ग्राम ओलियम में SO3 का वेट कितना होगा, 24 बाई 30 इंटू 100। यस और no? Yes, right. So this is how much, 80 gram. Check करो बेटा कितना है, 80 ग्राम। 100 ग्राम ओलियम में SO3 का वेट 80 ग्राम, और 100 ग्राम ओलियम में जो SO3 का वेट होता है वही परसेंट फ्री SO3 होता है। तो कितने परसेंट परसेंट फ्री SO3 हो गया, 80%। इस 80 को उठा के यहां रखते हैं तो ये मुझे मिल गया परसेंट फ्री SO3 मुझे मिल गया कितना, 80 is equal to percent labelling minus 100 upon 18 into 80। Solve करेंगे यहां से, बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है। परसेंट लेबलिंग कितना आ जाएगा बच्चे, 118%। कितना आ गया बेटा, 118%। कितना, 118%। कोई दिक्कत नहीं। अब एक क्वेश्चन आता है, है ना, बड़ा नेचुरल क्वेश्चन है कि पहले मैंने लिया था 109%, अभी एक आंसर आ गया 118%, तो ये परसेंट में जा कितना आगे सकता है? मतलब ओलियम की ये जो परसेंट लेबलिंग है इसका क्या कुछ भी वैल्यू हो सकता है, 200% हो सकता है, 300 हो सकता है, तो इसकी कुछ रेंज होगी। रेंज कैसे पता करेंगे? मतलब ये जो परसेंट लेबलिंग है किन एक्सट्रीम्स के बीच में फॉल करेगी, मिनिमम परसेंट क्या हो सकता है, मैक्सिमम परसेंट लेबलिंग क्या हो सकती है। तो बड़ा सिंपल है, इस फॉर्मूले को यूज करो ना बेटा। आप मुझे बताओ परसेंट फ्री SO3 की मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है? मिनिमम कितनी? जीरो। अरे हाँ या ना, इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी होगी बेटा? जीरो ही तो होगी। तो परसेंट लेबलिंग पता करते हैं, जरा यहां जीरो रखो और परसेंट लेबलिंग पता करो, आपको मिलेगा सौ। कितना मिलेगा? हंड्रेड। इसका मतलब मिनिमम लेबलिंग कितनी है? हंड्रेड परसेंट। चलो मैक्सिमम की बात करते हैं। अभी मैं अगले पेज पे ये सारे कैलकुलेशन करूंगा, लेकिन अभी कॉन्सेप्ट समझो आप। इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो, तो हमें मिनिमम लेबलिंग मिल गई। अगर इसकी मैं आपसे पूछूं मैक्सिमम वैल्यू बताओ, परसेंट फ्री SO3 की maximum value, percent free SO3 क्या होता है? सौ ग्राम मिक्सचर में SO3 का वेट। तो क्या सौ ग्राम मिक्सचर में SO3 का वेट सौ से ज्यादा हो सकता है क्या? हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। इसका मतलब इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी? हंड्रेड। मैक्सिमम हंड्रेड रखो, यहां पे मैक्सिमम लेबलिंग मिलेगी। चलिए करते हैं नेक्स्ट पेज। चलिए बेटा, मिनिमम लेबलिंग के लिए अगर मैं मिनिमम लेबलिंग की बात करता हूं तो मिनिमम लेबलिंग के लिए मैं परसेंट फ्री SO3 को रखता हूं जीरो, परसेंट फ्री SO3 को रखता हूं जीरो, परसेंट फ्री SO3 को रखता हूं zero is equal to percent labelling of oleum minus hundred upon eighteen into eighty. और ये जो परसेंट लेबलिंग आ जाएगी ओलियम की, ये कैसी होगी? ये हंड्रेड परसेंट होगी, लेकिन बेटा ये मिनिमम लेबलिंग होगी, इससे कम लेबलिंग पॉसिबल नहीं है। और जरा डेफिनेशन भी तो देखो, डेफिनेशन क्या कहती थी? डेफिनेशन कहती थी सौ ग्राम ओलियम में हाइड्रोलिसिस करोगे तो जो H2SO4 का वेट बनेगा। अब जो H2SO4 का वेट बनेगा हाइड्रोलिसिस के बाद वो सौ या सौ से ज्यादा ही तो होगा, तो सौ से कम तो नहीं हो सकता। तो मिनिमम लेबलिंग कितनी हो गई? हंड्रेड परसेंट। चलो बेटा मैक्सिमम लेबलिंग के लिए बात करते हैं। अगर मैं मैक्सिमम लेबलिंग की बात करूं तो मैक्सिमम लेबलिंग के लिए क्या करना पड़ेगा? ये जो परसेंट फ्री SO3 है कितना आप रख सकते हो? मैक्सिमम कितनी वैल्यू रखते हो? सौ परसेंट से ज्यादा कर सकते हो क्या? सौ ग्राम मिक्सचर में क्या सौ से ज्यादा SO3 हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो मैक्सिमम बेटा कितनी? सौ परसेंट। जरा ये सौ यहां रखते हैं, परसेंट फ्री SO3 जगह मैं रखूंगा hundred is equal to percent labelling, पीछे वाला फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, minus hundred upon eighteen into eighty. करके देखिएगा बेटा, परसेंट लेबलिंग आ जाएगा 122.5% के करीब। और ये क्या है? ये मैक्सिमम लेबलिंग है। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी ओलियम की लेबलिंग होगी, परसेंट लेबलिंग, वो 100 से 122.5 के बीच में होगा। तो कभी ओलियम का क्वेश्चन आया और आपको बोला गया परसेंट लेबलिंग पता करो और आपने वैल्यू लगा ली डेढ़ सौ, वन फिफ्टी, वन सिक्सटी, मजा आ रही है, वन एट्टी, वन नाइंटी, कुछ भी नंबर निकाले जा रहे हैं, तो आपके लिए ये सेल्फ चेक होगा कि आपका जो भी आंसर है वो हंड्रेड से वन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव के बीच में होना चाहिए। क्या होना चाहिए? 100 से 122.5 के बीच में होना चाहिए। इसके अलावा इससे ऊपर जाए नीचे जाए, इसका मतलब आपने गलत किया है। क्वेश्चन को क्या करोगे? दोबारा करोगे, है ना, सिली मिस्टेक कर रहे होगे। चलो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और है, हम पूरे इस कॉन्सेप्ट को एक और तरीके से समझ सकते हैं, वो भी तरीका मैं आपको बताता हूं कि एग्जैक्टली क्या है। नेक्स्ट पेज देखो बेटा, अब वो तरीका क्या है, अगर आप गौर करो, पीछे मैंने आपको बोला एग्जाम्पल 109% लेबलिंग, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं बच्चों, 100 प्लस 9% लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं। अच्छा ये 9 जरा रिकॉल करो, ये 9 क्या था बेटा? 9 क्या था बच्चे? ये 9 था weight of water that was required for complete hydrolysis of 100 gram oleum. क्या है 9 ग्राम? जब हमने ये एग्जाम्पल किया था, रिकॉल करो बेटा अभी थोड़ी देर पहले, ये 9 ग्राम क्या था? ये पानी का वेट था जो हमने ऐड किया था कंप्लीट हाइड्रोलिसिस के लिए। किसका हाइड्रोलिसिस करना था? 100 ग्राम ओलियम का। तो 100 ग्राम ओलियम के कंप्लीट हाइड्रोलिसिस के लिए ये वेट ऑफ वाटर था। अरे था या नहीं था? था ना, ठीक है। तो मैं क्या बोलना चाहता हूं कि percent labelling of oleum, percent labelling of oleum can also be written as, as, as 100 plus X percent, 100 plus X percent. यहां x क्या होगा? X is where, where X is the weight of water, the weight of water, water in gram required, required for complete hydrolysis, complete hydrolysis of 100 gram oleum. बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, 100 प्लस एक्स परसेंट, जहां x क्या है? वेट ऑफ वाटर। कौन सा वेट ऑफ वाटर? जो 100 ग्राम ओलियम को हाइड्रोलिसिस करने के लिए चाहिए होगा, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस के लिए, क्योंकि हाइड्रोलिसिस के बाद क्या बनने वाला है? H2SO4। क्या बनेगा? H2SO4। ये भी एक आसान सा तरीका है चीजों को समझने का, ठीक है। एक छोटी सी बात और इसमें लास्ट में चलते चलते, क्या दुनिया में अकेला यही एक मिक्सचर है जो ओलियम जैसा है? तो ऑब्वियसली ओलियम जिसको बोलते हैं वो तो अकेला मिक्सचर है, लेकिन ऐसे बहुत सारे मिक्सचर बना सकते हैं जो इसी कॉन्सेप्ट पे वर्क करते हैं, जो इसी कॉन्सेप्ट पे वर्क करते हैं। जैसे तो some other mixtures, अब ध्यान से सुनना, क्योंकि जो कॉन्सेप्चुअल पार्ट है वो इधर ही है, इधर तो मैंने आपको बता दिया, इधर आगे मैं आपसे पूछूँगा some other mixtures, some other mixtures which behave as oleum, which behave as oleum, जो ओलियम जैसा बिहेव करते हैं। तो बच्चे पूछते हैं सर ओलियम जैसा बिहेव करने का क्या मतलब है, ओलियम जैसा व्यवहार रखने का क्या मतलब? ओलियम जैसा मतलब क्या है? ओलियम में दो कंपोनेंट्स थे, एक एसिड था और दूसरा उसका एनहाइड्राइड था, था ना, एक एसिड था और दूसरा क्या था, उसका एनहाइड्राइड। तो ऐसे मिक्सचर्स जहां पे एक एसिड हो और दूसरा उसका एनहाइड्राइड हो, वो ओलियम जैसा बिहेव करेगा। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल चलो बच्चों, जैसे let's say SO3 plus H2SO4, ये तो पहला ओलियम ही हो गया। दूसरा example, suppose carbon dioxide plus H2CO3। आप इस मिक्सचर को देखो बेटा, इस मिक्सचर में ये जो H2SO3 है, H2CO3 है, सॉरी, ये जो H2CO3 है ये क्या है बच्चे, एसिड, और CO2 क्या है, उसका एनहाइड्राइड। क्या है, एनहाइड्राइड। अगर आप इस मिक्सचर में वाटर ऐड करोगे तो वो जो वाटर है वो किससे रिएक्ट करेगा, बताओ किससे रिएक्ट करेगा, किससे रिएक्ट करेगा, CO2 से। क्या बना लेगा, CO2 plus H2O is equal to H2CO3। आपने देखा वाटर ऐड करने पे CO2 क्या बना रहा है, वही कंपोनेंट जो यहां पे प्रेजेंट है। कई बार बच्चे ये भी बोलते हैं सर इसमें भी पीछे वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दें क्या, पीछे वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दें क्या, कॉमन सेंस क्या कहता है, ब्लाइंडली आप फॉर्मूले अप्लाई करोगे क्या, नहीं, कॉमन सेंस। वहां उस फॉर्मूले में परसेंट फ्री SO3 था, percent labelling of oleum minus hundred upon eighteen into eighty, eighty था, वो एटी SO3 का मोलर मास था, यहां SO3 है क्या, नहीं। तो एक क्वेश्चन आता है कि सर उस फॉर्मूले में थोड़ा सा चेंज करके CO2 के मोलर मास को रख देते हैं, आ जाएगा, इस केस में तो आ जाएगा। लेकिन मेरा आपको एक सजेशन है बेटा कि ऐसे क्वेश्चंस में इस वाले कॉन्सेप्ट को यूज करो, वो ज्यादा बेटर है। वो फॉर्मूला तो आप ओलियम के लिए यूज करना है ना, क्यों, क्योंकि एक, चलो अब मैं अपना नेक्स्ट एग्जाम्पल आपको देता हूं, उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि अगर यहां पे आप वो वाला फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हो मॉडिफिकेशन के साथ तो यहां तो चल जाएगा 44 रखने पे, लेकिन अगले वाले में नहीं चलेगा। कैसे? जैसे अगला एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे बोलूं कि क्या P4O6 और H3PO3 का मिक्सचर ओलियम जैसा है, तो आप बोलोगे बिल्कुल है। क्यों है? क्योंकि ये एक एसिड है और ये उसका क्या है, एनहाइड्राइड है। है या नहीं है?
कई बच्चों तो सोच रहे हैं एनहाइड्राइड है या नहीं है, ये कैसे? बड़ा सिंपल है बेटा। एनहाइड्राइड कैसे देखते हैं? फास्फोरस का ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ कितना है बच्चे? फास्फोरस का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है? प्लस थ्री, और यहाँ पे भी फास्फोरस का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री। ऑक्साइड का ऑक्सीडेशन नंबर वही है जो यहाँ पे एसिड का ऑक्सीडेशन नंबर, तो एक क्लियरली हिंट है कि ये ऑक्साइड, ये ऑक्साइड इसका एनहाइड्राइड है। और रिएक्शन क्या होगी इस मिक्सचर में? अगर आप वाटर ऐड करोगे तो क्या होगा बेटा? पी फोर ओ सिक्स किससे रिएक्ट करेगा? एच टू ओ से। क्या बनाएगा क्या? H three P O three. चलो बेटा बैलेंस करते हैं, यहाँ चार फॉस्फोरस है, यहाँ चार फॉस्फोरस लगा देते हैं, यहाँ बारह हाइड्रोजन हो गए, यहाँ सिक्स हो गए, ये इक्वेशन बैलेंस हो गई, ये इक्वेशन बैलेंस हो गई। क्या यहां पे हम अपना पुराना ओलियम वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते हैं। क्यों नहीं लगा सकते बेटा? वो इसलिए क्योंकि अगर आप रिकॉल करो तो यहां पे अब कोएफिशिएंट्स देखो ना, यहां पे वन है, यहां पे क्या है बच्चे? सिक्स है। जबकि SO3 और H2O वाले में कोएफिशिएंट्स क्या हुआ करते थे? यहां वन और यहां वन, यही तो हुआ करता था। तो यहां वन यहां वन, तब वो फॉर्मूला हुआ करता था। फिर एक क्वेश्चन आता है कि सर इसको कैसे करेंगे फिर? बहुत सिंपल फिर से है। अब आप क्या करोगे इसको करने के लिए, जैसे मान लो मैंने आपसे पूछ लिया कि चलो इसकी मैक्सिमम लेबलिंग बताओ इस मिक्सचर की। चलो आपसे एक क्वेश्चन है, आप करो, पहले वीडियो को पॉज करना फिर आप करो, वीडियो को पॉज करके आप करना। P four O six plus S three P O three का आपको मैक्सिमम लेबलिंग पता करना। तो मुझे बताओ मैक्सिमम लेबलिंग में हम लोग करते क्या है, हंड्रेड ग्राम मिक्सचर लेते हैं, हंड्रेड ग्राम मिक्सचर लिया हमने। हंड्रेड ग्राम मिक्सचर लेने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको देखना है कि वेट ऑफ वाटर कितना रिक्वायर्ड है। तो एक काम करते हैं, इस मिक्सचर का हंड्रेड ग्राम, हंड्रेड ग्राम में पी फोर ओ सिक्स हंड्रेड से तो ज्यादा नहीं हो सकता, हो सकता है क्या? हमें मैक्सिमम लेबलिंग पता करनी है, हमें मैक्सिमम लेबलिंग पता करनी है। तो सौ ग्राम में सौ से ज्यादा तो नहीं हो सकता, ठीक, सौ हो गया। अब एक काम करो, इसके मोलर मास से डिवाइड करके नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं, नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं। Hundred divided by molar mass of P four O six, ये आप करोगे, molar mass of P four O six आप पता कर सकते हो, ठीक है। इसके मोल्स पता चले। वाटर कितने मोल्स, अगर ये वन है तो वाटर कितना रिक्वायर्ड है कंप्लीट हाइड्रोलिसिस के लिए सिक्स, तो वाटर के मोल्स कितने रिक्वायर्ड होंगे बेटा, इस वैल्यू का सिक्स टाइम्स, तो मतलब कितना हो जाएगा six hundred divided by M P four O six. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? ये नंबर ऑफ मोल्स हो जाएंगे किसके, वाटर के। वाटर का वेट कितना हो जाएगा बच्चे, वेट ऑफ वाटर हो जाएगा six hundred divided by M P four O six into eighteen gram. Eighteen इसलिए क्योंकि वाटर का मोलर मास कितना है एटीन ग्राम, कितना है बेटा एटीन ग्राम, बस ठीक है, हो गया। ये हमारी एक्स की वैल्यू है। आप बोलोगे सर ये क्या है, ये हमारी एक्स की वैल्यू है। Percent labelling maximum, percent labelling maximum इस पर्टिकुलर केस के लिए, इस वाले केस के लिए कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा? हंड्रेड प्लस एक्स परसेंट, जहां एक्स की वैल्यू ये लिखी हुई है, यही तो एक्स है। एक्स और क्या होता था, यही तो एक्स है। एक्स क्या होता था, एक्स होता था वेट ऑफ वाटर जो कि मुझे चाहिए उस पी फोर ओ सिक्स को हाइड्रोलाइज करने के लिए हंड्रेड ग्राम मिक्सचर में जो प्रेजेंट है। यहां पे चूंकि मैक्सिमम पूछा गया था तो हंड्रेड में मैंने हंड्रेड ही ले लिया। कोई प्रॉब्लम इसमें समझ में आया ये? तो ये बच्चों कितना सिंपल सा कॉन्सेप्ट था ओलियम का, कुछ भी नहीं है, बहुत इजी है। आप जो भी इस पूरे कॉन्सेप्ट को अगर आप सिस्टमेटिक वे में प्रोसीड करोगे कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। ओलियम लगता जरूर टफ है लेकिन वास्तव में टफ है नहीं। तो बच्चों कैसा लगा इसको आप बताएंगे कमेंट करके। Thank you.